आज हम बनाएंगे tinde ki masala poori की recipe. तो मैं हूँ वर्षा, मेरी varsha's kitchen में आप सभी का स्वागत है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने दो हरे टिंडे ले लिए, एक प्याज ली है। तो सबसे पहले टिंडे के आगे पीछे के इस भाग को काट लेंगे और टिंडे को हल्का हल्का सा छील लेते हैं। तो यहाँ दोनों टिंडे मैंने छील लिए हैं। अब टिंडे को हम इस तरह से दो भागों में कट करेंगे। तो इस तरह से लंबा लंबा काट लेते हैं। तो दोनों टिंडों को मैंने काट लिया है। अब जो प्याज बचा है प्याज को भी इसी तरह से काट लेंगे। अब कटे हुए टिंडे प्याज को मैं एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। और दो हरी मिर्च डालेंगे छोटे टुकड़ों में कटी हुई, एक इंच अदरक। तो अदरक को हम थोड़ा छोटा छोटा काट कर इसमें डाल लेते हैं और फ्रेश हरा धनिया डाल लेंगे धोकर और ढक्कन लगाकर पीस कर इसका इस तरह से पेस्ट की तरह बना लेंगे। तो टिंडे प्याज हमारे अच्छे से पीस के तैयार हो चुके हैं। अब इस पेस्ट को किसी परात या बाउल में निकाल लेंगे। तो बचे हुए को चम्मच की मदद से मैंने परात में निकाल लिया है। अब आधा चम्मच कुटी लाल मिर्च डालेंगे, चौथाई चम्मच जीरा, दो चम्मच safed til डालेंगे और थोड़ी सी हींग डाल लेंगे। इसी के साथ चौथाई चम्मच kalongi और चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे और आधा चम्मच नमक डाल लेते हैं। चौथाई चम्मच हल्दी कलर के लिए और चौथाई चम्मच dhaniya powder, एक चम्मच desi ghee डाल लेते हैं जिससे नाश्ता हमारा खस्ता बनेगा। आप सभी मसालों को टिंडे प्याज के पेस्ट के साथ चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी है। अब इसमें एक कप गेहूं का आटा डालेंगे और आटे को चम्मच से पहले इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो पानी का यूज़ हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। अब चम्मच को साइड में हटा देते हैं, इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अभी काफ़ी गीला है, आधा पौन कप आटा अभी इसमें और डलेगा। इसे डालकर अच्छे से पूड़ी की तरह आटा इसका लगा के तैयार कर लेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर कुछ भी ना पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आटा हमारा तैयार है। दस मिनट इसे रेस्ट पे छोड़ दिया था। एक बार इसको हम मसल लेते हैं और अब इसको दो भागों में निकाल लेते हैं। अब चकले पर रखकर इस तरह से लंबा इस तरह से घुमाते हुए रोल बना लेंगे और रोल बनाकर अब इसकी हम लोइयां काट लेते हैं। तो जिससे एक साइज़ की लोई बनेगी और जल्दी बनके तैयार होगी। अब एक पोर्शन उठाएंगे, इस तरह से हथेलियों से घुमाते हुए गोल लोई बना लेंगे। इसी तरह से बाकी की सारी लोइयों को बनाकर रख लिया है। अब इसे हम परात में ट्रांसफ़र कर लेंगे। एक लोई लेंगे और इसके ऊपर सूखा आटा लगा लेती हूँ। आप चाहो तो ऑयल भी लगा सकते हो। और इसको हम पूरी की शेप का बेल कर तैयार कर लेंगे। तो पूरी बेल ली है, इधर कढ़ाई में तेल में तो सिकने के लिए डाल देते हैं। तो जैसी पूरी सिक के ऊपर आती है इसको हम पलट लेते हैं और अलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी होने तक पूरी को सेक लेंगे। तो पूरी हमारी सिक के तैयार हो चुकी है, इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी की सभी पूरियों को इसी तरह से सेक कर मैंने प्लेट में निकाल लिया है और अचार और चटनी के साथ इसको सर्व करेंगे। Thank you for watching.